Welcome to Intelligentsia Institute. Intelligentsia Institute के चैनल को आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा शेयर एंड सब्सक्राइब करिए। चलिए शुरू करते हैं। जैन धर्म। जैन धर्म के संस्थापक हैं तो ऋषभदेव। जैन धर्म के प्रथम तीर्थकर थे ऋषभदेव। जैन तीर्थकर पार्श्वनाथ मुख्यतः संबंधित थे तो वाराणसी से। तो पार्श्वनाथ मुख्यतः संबंधित थे वाराणसी से, ठीक। महावीर स्वामी का जन्म हुआ था, ठीक है, तो कुंडग्राम में। महावीर जैन की मृत्यु हुई थी पावापुरी में। तीर्थकर शब्द संबंधित है तो जैन से। जैन तीर्थकरों के क्रम में अंतिम थे तो महावीर, ठीक। आगे देखते हैं। हाँ, चंद्रप्रभु, नाथ मुनि, नेमी तथा संभव में से वह जो जैन तीर्थकर नहीं था तो उनका नाम है नाथ मुनि, ठीक। प्रभास गिरी जिनका तीर्थ स्थल है वो हैं जैन। जैन धर्म में पूर्ण ज्ञान के लिए शब्द है तो केवल्य। त्रिरत्न, त्रिरत्न सिद्धांत, सम्यक धारण, सम्यक चरित्र, सम्यक ज्ञान जिस धर्म की महिमा पर महिमा है वह है जैन धर्म। अणुव्रत सिद्धांत का प्रतिपादन किया था तो जैन धर्म ने। स्यादवाद सिद्धांत है जैन धर्म का, ठीक। हाँ, आगे देखते हैं। जैन दर्शन के अनुसार सृष्टि की रचना एवं पालन पोषण सार्वभौमिक विधान से हुआ है। अनेकांतवाद बौद्ध मत, जैन मत, सिख मत तथा वैष्णव मत में से जिसका क्रोड सिद्धांत एवं दर्शन है, जिसका मतलब कोर होगा यहाँ पे, कोर सिद्धांत एवं दर्शन है वह है जैन मत, ठीक। वैष्णव ओ सॉरी बौद्ध धर्म, जैन धर्म, हिंदू धर्म तथा इस्लाम में से वह धर्म जो विश्व विनाशकारी प्रलय की अवधारणा में विश्वास नहीं करता है जैन धर्म, ठीक है। हम्म। जैन धर्म का आधारभूत बिंदु है तो अहिंसा, ठीक है। यापनीय एक संप्रदाय है जैन धर्म का। बारह अंग, बारह उपांग, चौदह पूर्व, चौदह उपपूर्व में से वह जो सबसे पूर्वकालिक जैन ग्रंथ कहलाता है तो यह है चौदह पूर्व, ठीक है। क्या है? चौदह पूर्व, ठीक। आगे देखते हैं। हम्म। प्रारंभिक जैन साहित्य जिस भाषा में लिखे गए वह है अर्धमागधी। पावा, चंपा, साम्बे, सम्मेद शिखर, उज्जयंत में से वह स्थल जो पार्श्वनाथ से संबंध होने के कारण जैन सिद्ध क्षेत्र माना जाता है तो सम्मेद पर्वत है, ठीक है, सम्मेद शिखर, ठीक।
हाँ, थेरी गाथा, अचरांग सूत्र, सूत्र कृतांग तथा बृहत कल्प सूत्र में से वह जो आरंभिक जैन साहित्य का भाग नहीं है तो थेरी गाथा। जैन संप्रदाय में प्रथम विभाजन के समय श्वेतांबर संप्रदाय के संस्थापक थे तो इनका नाम है स्थूल भद्र। महावीर का प्रथम अनुयायी था तो जामिल, जामिल, ठीक है। वह जैन सभा जिसमें अंतिम रूप से श्वेतांबर आगम का संपादन हुआ तो ये पाटलिपुत्र है, ठीक है, पाटलिपुत्र में हुआ था जैन सभा, ठीक है। हम्म, पाटलिपुत्र। सत्य कथन है तो गौतम बुद्ध की माता कौल्य राजवंश की राजकुमारी थी, एकदम सही है। और तेईसवें तीर्थकर जो है पार्श्वनाथ जो है बनारस से थे, ठीक है। हम्म। अब प्राचीन जैन धर्म के संबंध में सत्य कथन है तो भद्रबाहु के नेतृत्व में दक्षिण भारत में जैन धर्म का प्रसार हुआ, ठीक। पाटलिपुत्र में हुई परिषद के पश्चात जो जैन धर्म के लोग स्थूलभद्र स्थूल बाहु के नेतृत्व में स्थूल बाहु के नेतृत्व में रहे वह श्वेतांबर कहलाए, ठीक है। मतलब भद्रबाहु के नेतृत्व में जो दक्षिण भारत में जैन धर्म का प्रचार हुआ तो ये बिल्कुल सही है, ठीक है। फिर उसके बाद में जो है पाटलिपुत्र में हुई परिषद के पश्चात जो जैन धर्म के लोग स्थूल बाहु के नेतृत्व में रहे वह श्वेतांबर कहलाए, ये भी सही है, ठीक है। और प्रथम शतक ईसा पूर्व में जैन धर्म को कलिंग के राजा खारवेल का समर्थन मिला था, तो ये सारे पॉइंट सही हैं, ठीक है। हम्म। आगे देखते हैं। हाँ, जैन सिद्धांत के अनुरूप कथन है तो कर्म को विनिष्ट करने की सुनिश्चित मार्ग तपश्चर्या है, ठीक है। प्रत्येक वस्तु में चाहे वह सूक्ष्मतम कण हो, आत्मा होती है, ये भी सही है, ठीक है। कर्म आत्मा का विनाशक है, ठीक है, और अवश्य इसका अंत करना चाहिए, ठीक है, ये जो है होगा। हाँ, आगे देखते हैं, ठीक। हम्म, समाधि मरण से संबंधित है तो जैन दर्शन से सत्य कथन है, ठीक है। तो दक्षिण भारत के इक्ष्वाकु शासक बौद्ध मत के समर्थक थे, पूर्वी भारत के पाल शासक बौद्ध मत के समर्थक थे, ठीक है। आजीवक संप्रदाय के संस्थापक तो मा माखल माखिल गोसाल थे, ठीक है। वह संप्रदाय जो नियत की अटलता में विश्वास करता था उसका नाम है आजीवक।
बराबर की गुफाओं का उपयोग आश्रय गृह के रूप में किया तो किसने किया? आजीविकों ने किया, ठीक है, आजीविकों। उत्तर प्रदेश में बौद्ध एवं जैनियों दोनों की प्रसिद्ध तीर्थस्थली है तो कौशाम्बी है। सही कथन है, भारत का सबसे बड़ा बौद्ध मठ अरुणाचल प्रदेश में है, ठीक है, बिल्कुल सही है। खजुराहो के मंदिर चंदेल राजाओं द्वारा बनवाए गए, ये भी सही है। और होयसलेश्वर मंदिर शिव को समर्पित है, ठीक है। हम्म। हाँ, श्रवणबेलगोला में गोमतेश्वर की विशाल प्रतिमा स्थापित करवाई थी तो चामुंड राय ने। महान धार्मिक घटना महामस्तकाभिषेक संबंधित है तो बाहुबली से। बाहुबली को पुत्र माना जाता है तो प्रथम तीर्थकर ऋषभदेव का, ठीक है। हाँ, आगे देखते हैं। अब है जो है शैव और भागवत धर्म। तो प्राचीन भारत के विश्वोत्पत्ति विषयक धारणाओं के अनुसार चार युगों के चक्र का क्रम इस प्रकार है, ठीक है। तो है कृत, त्रेता, द्वापर और काली। आजीवक, मत्तमयूर, मयमत, ईशान शिव गुरु देव पद्धति में से वह जो प्राचीन भारत के शैव संप्रदाय से था तो इसका नाम है मत्तमयूर। अर्धनारीश्वर मूर्ति में आधा शिव और आधा पार्वती प्रतीक है देव और उसके शक्ति का योग, ठीक है। हम्म। नैयार थे तो नैयर जो है, नयनार जो थे तो ये शैव धर्मानुयायी थे, ठीक है। हम्म। हम्म। ठीक। पोईगई, तिरुज्ञान, पोडम, तिरुमंगलई में से वह जो अलवर संत नहीं था तो तिरुज्ञान। भागवत संप्रदाय के विकास में सर्वाधिक योगदान दिया था तो गुप्त ने। भागवत धर्म के प्रवर्तक थे कृष्ण। सर्वप्रथम देवकी के पुत्र कृष्ण का वर्णन मिलता है तो छंद छंदोग्य उपनिषद में। वासुदेव कृष्ण की पूजा सर्वप्रथम की सर्वप्रथम प्रारंभ की गई भागवतों ने। वह देवता जिसे कला में हल हल लिए प्रदर्शित किया गया है तो उनका नाम है बलराम। भागवत संप्रदाय में भक्ति के रूपों की संख्या है नौ। ठीक। हेलियोडोरस का बेसनगर अभिलेख संदर्भित है तो वासुदेव से। भागवत धर्म से संबंधित प्राचीनतम अभिलेखीय साक्ष्य जो है तो हेलियोडोरस का बेसनगर अभिलेख है। भागवत धर्म का ज्ञात सर्वप्रथम अभिलेखीय साक्ष्य है तो बेसनगर का गरुड़ स्तंभ, गरुड़ स्तंभ, ठीक। बेसनगर अभिलेख का हेलियोडोरस निवासी था तो तक्षशिला का। विष्णु के जिस अवतार को सागर से पृथ्वी का उद्धार करते हुए अंकित किया गया है वह है वराह। ठीक। छठी शताब्दी ईसा पूर्व के संदर्भ में भारत में आस्तिक और नास्तिक संप्रदायों में विभेदक लक्षण है तो वेदों की प्रामाणिकता में आस्था। मोक्ष के साधन के रूप में जन्म जन्म, कर्म और भक्ति को समान महत्व देता है तो कौन? भगवत गीता। ठीक है। हम्म। आगे देखते हैं, प्रास्थान त्रयी में सम्मिलित है, सम्मिलित हैं तो उपनिषद, ब्रह्मसूत्र एवं भगवद गीता। तो प्रस्थान त्रयी में जो है उपनिषद, ब्रह्मसूत्र एवं भगवद गीता सम्मिलित है। ठीक है। वह प्राचीन स्थल जहाँ साठ हजार मुनियों की सभा में संपूर्ण महाभारत कथा का वाचन किया गया था तो यह है नैमिषारण्य और यह पड़ता है सीतापुर में, उत्तर प्रदेश के। ठीक है। रामायण का वह कांड जिसमें राम और हनुमान की पहली भेंट का वर्णन है तो इसका नाम है किष्किंधा कांड। ठीक है। पुरी में रथ यात्रा निकाली जाती है भगवान जगन्नाथ के सम्मान में। नासिक में कुंभ मेला लगता है गोदावरी नदी के तट पर। ठीक। हाँ, अब आगे देखते हैं, सुमेलित है। ठीक है। तो एक तरफ है धर्म, पवित्र पवित्र स्थल, ठीक, जैन धर्म, ठीक है, तो पावापुरी से संबंध है, हिंदू धर्म वाराणसी, इस्लाम धर्म मदीना, ईसाई धर्म वेटिकन, वेटिकन सिटी। ठीक है। हम्म। अब छठवीं सदी ईसा पूर्व राजनीतिक दशा देखते हैं इसको। तो भारत के प्राचीनतम सिक्के किसके थे? चांदी के थे। ठीक है। सुमेलित है, एक तरफ है राजा, एक तरफ है राज्य। ठीक। हम्म। तो प्राघोत, तो प्राघोत जो हैं तो ये जो है अवंती राज्य के राजा थे। ठीक है। हम्म, अवंती राज्य के राजा। उदयन जो है ये वत्स राज्य के राजा थे। प्रसेनजित जो है कौशल राज्य के राजा थे। अजातशत्रु जो है मगध राज्य के राजा थे। ठीक है। अब लिखिए साक्ष्य से प्रकट होता है कि नंद राजा के आदेश से एक नहर खोदी गई थी कलिंग में। ठीक। उज्जैन का प्राचीन काल में नाम था तो आवंतिका था। ठीक है। हम्म, आवंतिका। ठीक। हाँ, अब ये क्वेश्चन आया हुआ था, इसमें दिया हुआ है कि मानचित्र में ए बी सी डी द्वारा अंकित स्थल है, तो ए बी सी डी, ठीक है, तो ये जो है ए जो है ये था मत्स्य, ठीक है, बी जो है ये आवंती था, और सी जो है ये वत्स था, और डी जो है अंग था। ठीक है, तो ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है इस टाइप का। ठीक है। हम्म।
हाँ, अब आगे देखते हैं। प्राचीन नगर जो महाभारत और महाभाष्य दोनों में उल्लेखित है तो मध माध्यमिका एवं विराटनगर। पाटलिपुत्र के संस्थापक थे उदयन, उदयन थे, ठीक है। चंद्रगुप्त मौर्य, अशोक महान, चंद्रगुप्त चंद्रगुप्त विक्रमादित्य एवं कनिष्क में से पाटलिपुत्र को जिस शासक ने सर्वप्रथम अपनी राजधानी बनाया वह है चंद्रगुप्त मौर्य, ठीक। सर्वप्रथम पाटलिपुत्र का राजधानी के रूप में चयन किया उदयन द्वारा चयन किया गया था, ठीक है, ठीक। चयन की बात कर रहे हैं। उदयन वासवदत्ता की दंत कथा संबंधित है उज्जैन से। प्रथम मगध सम्राट, प्रथम मगध साम्राज्य का उत्कर्ष हुआ था तो छठवीं ईसा पूर्व में, ठीक है, छठवीं शताब्दी ईसा पूर्व में हुआ था, ठीक। हाँ, अब आगे देखते हैं। गांधार, कंबोज, काशी तथा मगध में से वह जो ईसा पूर्व छठवीं शताब्दी में प्रारंभ में भारत का सर्वाधिक शक्तिशाली नगर राज्य था तो ये काशी था, ठीक। शाक, लिच्छवी एवं यौधेय में से प्रारंभिक गणतंत्र में नहीं था तो यौधेय। विश्व का पहला गणतंत्र वैशाली में स्थापित किया गया लिच्छवियों के द्वारा, ठीक है। अब सही सुमेलन है तो पार्श्वनाथ, पार्श्वनाथ का संबंध जो है जैन से है। बिंदुसार का संबंध जो है मौर्य से है। स्कंदगुप्त गुप्त वंश से हैं। चेतक जो है लिच्छवी वंश थे, ठीक है, लिच्छवी से हैं। सोलह महाजनपद की सूची जिन प्राचीन ग्रंथों में मिलती है वो हैं अंगुत्तर निकाय एवं भगवती सूत्र, ठीक है। महाभारत के अनुसार उत्तरी पंचाल की राजधानी स्थित है तो अहिछत्र में। सोलह महाजनपदों के युग में मथुरा राजधानी थी शूरसेन की, ठीक है। चंपा राजधानी थी, किसकी थी चंपा? अंग की, ठीक है। छठवीं शताब्दी ईसा पूर्व में शुक्तिमती राजधानी थी तो किसकी थी? चेदी की। गोदावरी नदी के तट पर स्थित महाजनपद था तो ये था अस्सक, असमक या असक, ठीक है। मगध मगध की प्रारंभिक राजधानी थी तो राजगृह या इसको गिरिव्रज भी बोलते थे। गिरिव्रज गिरिव्रज, राजगृह, पाटलिपुत्र तथा कौशाम्बी में से वह जो मगध साम्राज्य की राजधानी नहीं रहा तो कौशाम्बी नहीं रहा, ठीक है। प्राचीन श्रावस्ती नगर विन्यास है तो अर्धचंद्राकार है। मगध का प्रारंभिक शासक जिसने राज्याभिषेक के लिए अपने पिता की हत्या की और स्वयं इसी कारण अपने पुत्र द्वारा मारा गया तो ये जो है अजात शत्रु है, ठीक है। हम्म। ठीक, अजात शत्रु के वंश का नाम था हर्यक वंश, ठीक है। हम्म।
मालवा क्षेत्र पर, मालवा क्षेत्र पर मगध की सत्ता का विस्तार हुआ था तो शिशुनो शिशुनाग के शासनकाल में, ठीक। नंद वंश के पश्चात मगध पर शासन किया तो किसने किया? मौर्य राजवंश ने किया। राजा नंद का उल्लेख करने वाला अवलेखीय प्रमाण है तो खारवेल का हाथी गुम्फा अभिलेख। मगध पर शासन करने वाले राजवंशों का कालक्रम है तो पहले हर्यक वंश होगा, फिर नंद वंश, फिर मौर्य वंश, फिर शुंग वंश। मगध का सम्राट जो अपरोपर अपरोपरशुराम के नाम से जाना जाता है तो इनका नाम है महापद्म नंद, ठीक है। अब सही कथन है तो इसको देखते हैं। हम्म तो जो है सही कथन, तो विश्व के सभी भागों में ईसवी पूर्व छठवीं शताब्दी एक महान धार्मिक उथल पुथल का काल था। वैदिक धर्म बहुत जटिल हो चुका था, ठीक है, ये सभी सही हैं। गौतम बुद्ध के समय प्रसिद्ध वैद्य जीवक संबंधित था तो बिंबिसार के दरबार से। कालपी नगर जिस नदी के तट पर स्थित है वह है यमुना, यमुना नदी, ठीक। सही सुमेलन है तो उत्तर प्रदेश के प्राचीन जनपद और राजधानी, ठीक है, देखते हैं इसको। तो कुरु, कुरु की राजधानी जो है इंद्रप्रस्थ, पंचाल की राजधानी अहिछत्र, कौशल की राजधानी साकेत और वत्स की राजधानी कौशाम्बी। अब देखते हैं यूनानी आक्रमण से संबंधित क्वेश्चन बने हैं जो, उसको देखते हैं। सिकंदर के हमले के समय उत्तर भारत पर शासन था तो किसका था? नंद का था। मगध का राजा जो सिकंदर महान के समकालीन था तो घनानंद। अब कथन है और कारण है, इसको देखते हैं। लगभग दो वर्ष के अभियान के पश्चात सिकंदर महान ने 325 ईसा पूर्व में भारत छोड़ दिया, ठीक। तो ये जो है सही है। वह जो है, वह मतलब कौन? सिकंदर महान चंद्रगुप्त मौर्य से पराजित हुआ था, ये बिल्कुल गलत है क्योंकि वो पराजित नहीं हुआ था, ये सही है और आर गलत है, ठीक। युद्ध भूमि में बड़ी संख्या में सैनिकों के मारे जाने अथवा आहत हो जाने के बाद जिस भारतीय गढ़ अथवा राज्य की स्त्रियों ने सिकंदर के विरुद्ध शस्त्र धारण किया हुआ है तो मशग, ठीक है, मशग। भारत में सिकंदर की सफलता के कारण थे तो उस समय भारत में कोई केंद्रीय सत्ता नहीं थी, ठीक है, ये सही है। उसकी फौज बेहतर थी, ये भी सही है। और उसे देशद्रोही शासकों से सहायता मिली हुई थी, ठीक है। तो ये सारी चीज़ सही हैं जिसकी वजह से जो है सिकंदर भारत में सफल हो गया था। वह वीर भारतीय राजा जिसे सिकंदर ने झेलम के तट पर पराजित किया था तो उसका नाम है पुरु और पोरस के भी नाम से जाना जाता है, जाना जाता था, ठीक। निर्याकस आनेसिक्रिटस, डाइमेकस तथा अरिस्टोब्यूलस में से वह जो सिकंदर के साथ भारत नहीं आया था तो उसका नाम है डाइमेकस। ठीक, हम्म। अब देखते हैं मौर्य साम्राज्य। ठीक, प्रथम भारतीय साम्राज्य स्थापित किया गया था चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा। गुप्त, मौर्य, वर्धन, कुषाण में से सबसे पुराना राजवंश है तो मौर्य है। ठीक है, जिसके ग्रंथ में चंद्रगुप्त मौर्य का विशिष्ट रूप से वर्णन हुआ वह है विशाखदत्त। ठीक है, विशाखदत्त। ठीक है, और इनका जो ग्रंथ था विशाखदत्त का मुद्रा राक्षस। ठीक, सैंड्रोकोटस से चंद्रगुप्त मौर्य की पहचान की गई तो किसने किया? विलियम जोन्स ने। ठीक, प्लिनी, जस्टिन, स्ट्रेबो तथा मेगास्थनीज में से वह जो, हाँ इसको फिर से देखते हैं, प्लिनी, जस्टिन, स्ट्रेबो तथा मेगास्थनीज में से वह जिसने सैंड्रोकोटस और चंद्रगुप्त मौर्य भी इनको सैंड्रोकोटस को बोलते थे और सिकंदर महान की भेंट का उल्लेख किया है तो जस्टिन ने किया है। कौटिल्य प्रधानमंत्री थे चंद्रगुप्त मौर्य के। चाणक्य अपने बचपन में जाने जा, जाने जाते थे तो विष्णु गुप्त, विष्णु गुप्त के नाम से। ठीक है, कौटिल्य का अर्थशास्त्र एक शासन के सिद्धांतों की पुस्तक है। सप्तांग सिद्धांत के अनुसार राज्य के अंग हैं तो राजा, आमात्य, जनपद, दुर्ग, कोष, सेना एवं मित्र। ठीक है, फिर से देख लेते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। सप्तांग सिद्धांत के अनुसार राज्य के जो है अंग हैं तो सात अंग होते हैं, जिसमें राजा सबसे पहले होगा, फिर आमात्य होगा, फिर जनपद होगा, दुर्ग होगा, कोष होगा, सेना होगा और मित्र होगा। मित्र जो है सबसे अंतिम है। ठीक है, ये ध्यान रखना। यूपीएससी में पूछा गया है ये क्वेश्चन, सबसे अंतिम कौन था। ठीक है, कौटिल्य के अर्थशास्त्र, अर्थशास्त्र में प्रकाश डाला तो राजनीतिक नीतियों पर। ठीक है, जो कौटिल्य का अर्थशास्त्र है तो उसमें जो राजनीतिक नीतियां हैं इसी के बारे में चर्चा किया गया है। ठीक है, मैकियावेली के प्रिंस से तुलना की जाती है तो कौटिल्य के अर्थशास्त्र की। डाइमेकस भारत आया बिंदुसार के शासनकाल में आया था। किसके शासनकाल में आया था? बिंदु, बिंदुसार के। ठीक, पाटलिपुत्र में स्थित चंद्रगुप्त का महान चंद्रगुप्त का महल मुख्यतया बना था लकड़ी का बना था। ठीक, जिस प्राचीन नगर के अवशेष कुम्रहार स्थल से प्राप्त हुए वह है पाटलिपुत्र। ठीक, हम्म। बुलंदी बाग प्राचीन स्थान था पाटलिपुत्र का। अशोक, चंद्रगुप्त, बिंदुसार तथा कुषाण में से वह मौर्य राजा जिसने दक्कन की विजय प्राप्त की थी तो चंद्रगुप्त ने। मालवा, गुजरात एवं महाराष्ट्र की पहली बार, महाराष्ट्र पहली बार जीता तो किसने जीता? चंद्रगुप्त मौर्य ने। चंद्रगुप्त मौर्य ने जो है पहली बार मालवा, गुजरात और महाराष्ट्र को जीता था। ठीक। हम्म। वह अभिलेख जिससे ये प्रमाणित होता है कि चंद्रगुप्त का प्रभाव पश्चिम भारत पर था, तो रुद्रदामन का जो है, रुद्रदामन का जूनागढ़ शिलालेख से जो है प्रतीत होता है। ठीक है, ये साक्ष्य मिला। ठीक है, हम्म, ठीक, हाँ, ठीक है। और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, रुद्र रुद्रदामन के जूनागढ़ शिलालेख से जो है चंद्रगुप्त मौर्य के साम्राज्य का जो है ये प्रमाणित मिला है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, पूछा गया है कि जूनागढ़ का शिलालेख किससे संबंध है। ठीक है, ये पूछा गया है। सेलुकस जिसको जिनको अलेक्जेंडर द्वारा सिंध एवं अफगानिस्तान का प्रशासक नियुक्त किया गया था, को हराया था चंद्रगुप्त ने। ठीक, चंद्रगुप्त ने सेलुकस को पराजित किया था तो 305 ईसा पूर्व में। सहिष्णुता, उदारता और करुणा के त्रिविध आधार पर राजधर्म की स्थापना की तो किसने? अशोक ने। अफगानिस्तान, बिहार, श्रीलंका तथा कलिंग में से वह क्षेत्र जो अशोक के साम्राज्य में सम्मिलित नहीं था तो श्रीलंका नहीं था। ठीक है, अशोक के तृतीय मुख्य शिलालेख, द्वितीय मुख्य शिलालेख, नौवां मुख्य शिलालेख तथा प्रथम स्तंभ अभिलेख में से वह जिसमें दक्षिण भारत दक्षिण भारतीय राज्यों का उल्लेख हुआ तो द्वितीय मुख्य शिलालेख में। ठीक है, भारत के प्रथम अस्पताल एवं औषधि बाग का निर्माण किसने करवाया था? तो अशोक ने करवाया था। ठीक, अशोक ने बौद्ध होते हुए भी हिंदू धर्म में आस्था नहीं छोड़ी, इसका प्रमाण है तो देवनाम प्रिय की उपाधि। अशोक के शासनकाल में बौद्ध सभा आयोजित की गई थी तो कहाँ पर? पाटलिपुत्र में। मौर्य शासक जो बौद्ध धर्म के अनुयायी थे तो अशोक और दशरथ थे। ठीक है, रज्जुक थे तो रज्जुक जो है मौर्य शासन में अधिकारी थे। सार्थवाह कह, कहलाते थे तो व्यापारियों के काफिले को जो है हम सार्थवाह कहते थे। अग्रहारिक युक्त प्रादेशिक राजुक में से वह अधिकारी जो मौर्य प्रशासन का भाग नहीं था तो अग्रहारिक। ठीक, सारनाथ स्तंभ का निर्माण किया था तो किसने किया था? अशोक ने। सर्वश्रेष्ठ स्तूप मानते हैं तो सांची को। सांची का स्तूप बनवाया था तो अशोक ने। अब सुमेलित है, स्थान है और स्मारक या भवनावशेष। कौशाम्बी जो है तो इसे जो, ये जो है स्मारक कौशाम्बी में जो स्थित है वो है घोषिताराम मठ, ठीक। कुशीनगर में जो है रानाभर स्तूप स्थित है। सारनाथ में जो है धमेक स्तूप है। सारना श्रावस्ती में जो है सहेत महेत है, ठीक है, सहेत साहेत महेत, ठीक। हम्म। अब आगे देखते हैं, सम्राट अशोक की तीर्थ यात्रा का सही क्रम है तो सबसे पहले गया गए, फिर कुशीनगर, फिर लुम्बिनी, फिर कपिलवस्तु, फिर सारनाथ, बाद में श्रावस्ती गए थे, ठीक। अशोक के शिलालेखों में प्रयुक्त भाषा है तो प्राकृत भाषा है। कालसी, गिरनार, शाहबाजगढ़ी तथा मेरठ में से वह अशोककालीन अभिलेख जो खरोष्टी लिपि में है तो इसका नाम है शाहबाजगढ़ी। पत्थर पर प्राचीनतम शिलालेख थे तो प्राकृत भाषा में। अशोक के शिलालेखों को सर्वप्रथम पढ़ा था तो जेम्स प्रिंसेप ने। वह स्थान जहाँ पाक पाक अशोक ब्राह्मी लिपि का पता चला तो उसका नाम है उस जगह का अनुराधापुर, ठीक है, अनुराधापुर। प्राचीन भारत में ब्राह्मणी, नंद नागरी, शारदा तथा खरोष्टी में से वह एक लिपि जो दाईं ओर से बाईं ओर लिखी जाती थी उसका नाम है खरोष्टी। अशोक का अपने शिलालेखों में सामान्यतया जिस नाम से उल्लेख हुआ है वह है प्रियदर्शी। अशोक के प्रास्तर स्तंभों के संदर्भ में सत्य कथन है तो इन पर बढ़िया पॉलिश है, ये अखंड हैं, स्तंभों का सॉफ्ट सुंडाकार है, ठीक। मास्की, गुर्जरा, नेटर तथा उड़ेगोलन में से वह एक अभिलेख जिसमें अशोक के व्यक्तिगत नाम का उल्लेख मिलता है तो मास्की में, ठीक। अशोक का रुम्मिनदेई स्तंभ संबंधित है तो बुद्ध के जन्म से, ठीक है, हाँ, बुद्ध के जन्म से जो है संबंधित है, ठीक है। गुजर्रा गुजर्रा लघु शिलालेख जिसमें अशोक का नामोल्लेख किया गया है स्थित है मध्य प्रदेश के दतिया जिले में। केवल वह स्तंभ जिसमें अशोक ने स्वयं को मगध का सम्राट बताया है तो इसका नाम है भाब्रू स्तंभ। कालसी प्रसिद्ध है अशोक के शिलालेख के कारण। उत्तराखंड में सम्राट अशोक के शिलालेखों की एक प्रति मिली तो कालसी में। कलिंग युद्ध की विजय तथा क्षत्रियों का वर्णन अशोक के जिस शिलालेख में है वह है शिलालेख तेरहवां, ठीक है। क्षतियों मतलब हानि की, ठीक है। अशोक का पूर्ण रूप पूर्ण रूपेण धार्मिक सहिष्णुता के प्रति समर्पित शिलालेख जो है, तो शिलालेख जो इनका बारहवां है ये है, ठीक है। हाँ, धार्मिक सहिष्णुता के प्रति समर्पित अभिलेख जो है ये इनका जो शिलालेख बारहवां था उससे संबंध है। अशोक के जो प्रमुख शिलालेख संगम राज्य के विषय में हमें बताते हैं उसमें सम्मिलित है दूसरा और तेरहवां शिलालेख, ठीक। हम्म, ठीक है। चोल, पांड्य, सतीयपुत्र तथा सातवाहन में से वह दक्षिणी राज्य जिसका उल्लेख अशोक के शिलालेखों में नहीं है तो सातवाहन है। अशोक का वह अभिलेख जिसमें पारंपरिक अवसरों पर पशु बल पर रोक लगाई गई, ऐसा लगता है कि यह पाबंदी पशुओं के वध पर थी, तो शिलालेख पहला है। टालमी फिलाडेल्फस और इनको जो है तुरमय के भी नाम से जाना जाता है, जिसके साथ अशोक के राजनयिक संबंध थे, शासक थे कहाँ के? मिस्र के, ठीक है। हम्म हम्म चोल, गुप्त, मौर्य तथा पल्लव में से वह राजवंश जिसके शासकों के सुदूर देशों जैसे सीरिया एवं मिस्र के साथ राजकीय संबंध थे तो मौर्य। प्राचीन भारतीय अभिलेखों में से वह एक खाद्यान्न जिसे देश में संकटकाल में उपयोग हेतु सुरक्षित रखने के बारे में प्राचीनतम शाही आदेश है तो सोहगौरा ताम्रपत्र पत्र, ठीक है। अब कथन ये है, कारण आर है, इसको देखते हैं। अशोक ने कलिंग को मौर्य साम्राज्य में जोड़ लिया था। कलिंग दक्षिण भारत को जाने वाले स्थलीय एवं समुद्री मार्गों को नियंत्रित करता था। तो ए आर दोनों सही हैं और आर जो है ये का सही स्पष्टीकरण भी है, ठीक है। अब कथन ये और भी कारण आर देखते हैं। मौर्यकालीन शासकों ने धार्मिक आधार पर भू अनुदान नहीं दिया था, ठीक है, तो ये बिल्कुल सही है। अब कारण आर देखते हैं तो भू अनुदान के विरुद्ध कृषकों ने विद्रोह किया था, तो ये गलत है, ठीक, ये सही है परंतु आर गलत है। मौर्य काल में टैक्स को छुपाने या चोरी के लिए दिया जाता था तो मृत्युदंड, ठीक। प्रसिद्ध यूनानी राजदूत मेगस्थनीज भारत आए थे चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में।
मेगस्थनीज ने अपने ग्रंथ इंडिका में भारतीय समाज को विभाजित किया तो सात श्रेणियों में। अर्थशास्त्र, मुद्रा राक्षस, मेगस्थनीज की इंडिका तथा वायुपुराण में से वह स्रोत जिसमें उल्लिखित है कि प्राचीन भारत में दासता नहीं थी तो मेगस्थनीज की इंडिका। वह स्रोत जिसमें पाटलिपुत्र के प्रशासन का वर्णन उपलब्ध है तो इंडिका है। वह स्रोत जो मौर्यों के नगर प्रशासन का विस्तृत विवरण प्रस्तुत करता है तो मेगस्थनीज की इंडिका। मेगस्थनीज की पुस्तक का नाम है इंडिका है, ठीक है। हम्म। मौर्य नरेशों ने विकास किया था तो किसका विकास किए थे देखते हैं। संस्कृत एवं कला का विकास किए, ठीक है, संस्कृत कला एवं साहित्य का विकास किए, प्रांतीय विभाजन, हिंदुकुश तक साम्राज्य, ठीक है। भाग भाग एवं बलि थे तो ये राजस्व के स्रोत थे, ठीक। मौर्य काल में भूमिकर जो कि राज्य की आय का मुख्य स्रोत था एकत्रित किया जाता था सीता अध्यक्ष के द्वारा। मौर्य काल में सीता से तात्पर्य है तो राजकीय भूमि से प्राप्त आय, ठीक। मौर्य मंत्रिपरिषद में राजस्व इकट्ठा करने से संबंधित था तो इसका नाम था समाहर्ता। मौर्य युगीन अधिकारी जो माप तोल का प्रभारी था तो इसका नाम है पोतवाध्यक्ष, पोतवाध्यक्ष, ठीक। हाँ, पंकोद पंकोदक सन्निरोधे मौर्य प्रशासन द्वारा लिया जाने वाला जुर्माना था तो किस लिए दिया जाता लिया जाता था ये जुर्माना या लगाया जाता था ये जुर्माना तो सड़क पर कीचड़ फैलाने वालों पर, ठीक है। हम्म। मौर्य काल में शिक्षा का सर्वाधिक प्रसिद्ध केंद्र था तक्षशिला, तक्षशिला, ठीक है। हम्म। कौटिल्य के अर्थशास्त्र के अनुसार मौर्यकालीन न्याय व्यवस्था में ये न्यायालय अस्तित्व में थे तो धर्मस्थलीय एवं कंटक शोधन, ठीक। वर्तमान नगर पालिका प्रशासन का यह कार्य मौर्य काल से जारी है तो जन्म एवं मृत्यु का पंजीकरण, ठीक। भारत के सांस्कृतिक इतिहास के संदर्भ में इतिहासविदों, राजवंशीय इतिहासों तथा वीरगाथाओं को कंठस्थ करना व्यवसाय था तो मगध एवं सूत वर्गों का, ठीक है, मागध एवं सूत वर्गों का। गाँव के गाँव के शासन को स्वायत्तशासी पंचायतों के माध्यम से संचालित करने की व्यवस्था का सूत्र पात्र किया तो मौर्यों ने किया। प्राचीन भारत का ग्रंथ जिसमें पति द्वारा पति द्वारा परित्यक्त पत्नी के लिए विवाह विच्छेद की अनुमति दी गई तो अर्थशास्त्र में, ठीक है। हम्म।
जातक, मनुस्मृति, याज्ञवल्क्य एवं अर्थशास्त्र में से पुनर्विवाह वर्जित है, तो मनुस्मृति में। ठीक, विदेशियों को भारतीय समाज में मनु द्वारा दिया गया सामाजिक स्तर था, ठीक है, सामाजिक स्तर जो था तो इसका होगा फालिन क्षत्रिय, ठीक है, फालिन क्षत्रिय, ठीक। हम्म। प्राचीन भारत के यात्रियों का सही क्रम है, तो सबसे पहले आए मेगस्थनीज आया, फिर फाहियान, फिर ह्वेनसांग, फिर इत्सिंग आया था, ठीक है। हम्म। चंद्र, अब सही सुमेलित है, ठीक है। चंद्रगुप्त, तो इसको जो है हम जानते थे सेंट्रोकोटस के नाम से। बिंदुसार को जो है अमित्रघात के नाम से भी जाना जाता था। अशोक को जो है प्रियदर्शी के नाम से और चाणक्य को जो है विष्णुगुप्त के नाम से। अंतिम मौर्य सम्राट जो है ये था बृहद्रथ, ठीक, बृहद्रथ। सही कथन है, कथन है। अंतिम मौर्य शासक बृहद्रथ की हत्या उसके प्रधान सेनापति पुष्यमित्र शुंग ने की थी। अंतिम शुंग राजा देवभूति की हत्या उसके ब्राह्मण मंत्री वासुदेव कर्ण ने की और उसने राज सिंहासन हथिया लिया। आंध्र ने कर्ण राजवंश के अंतिम शासक को पद वंचित किया था, ठीक है। ईस्वी सन के पूर्व की कुछ शताब्दियों में गिरनार क्षेत्र में जल संसाधन व्यवस्था की ओर ध्यान दिया तो चंद्रगुप्त मौर्य और अशोक ने। जल की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए जिस प्रथम शासक ने गिरनार क्षेत्र में एक झील का निर्माण करवाया था तो वो थे चंद्रगुप्त मौर्य। सुमेलित है तो लोथल जो है तो एनिसेंट डॉकयार्ड इसको बोलते हैं। सारनाथ जो है फर्स्ट सरमन ऑफ बुद्ध, ठीक है, सारनाथ फिर तो इसको बोलते हैं lion capital of Ashoka. Nalanda को जो है great seat of Buddhist learning, ठीक है, इस नाम से ये फेमस हैं, ठीक है। हम्म। अब हम देखते हैं मौर्योत्तर काल, मौर्योत्तर काल, ठीक। तो स्ट्रेटो सेकंड, स्ट्रेटो फर्स्ट, डेमिने डेमेट्रियस तथा मेनांडर में से वह हिंद यवन शासक जिसने शीशे के सिक्के जारी किए थे तो उसका नाम है स्ट्रेटो सेकंड। बिंबिसार, गौतम बुद्ध, मिलिंद तथा प्रसेनजीत में से वह एक जो अन्य तीनों के समकालिक नहीं था तो वह है मिलिंद। काव्य शैली का प्राचीनतम नमूना मिलता है तो कठियावाड़ के रुद्रदामन के अभिलेख में, ठीक है। हम्म।
रुद्रदामन की, रुद्रदामन प्रथम की विभिन्न उपलब्धि, उपलब्धियां वर्णित हैं तो जूनागढ़ के अभिलेख में, ठीक है, जूनागढ़ के अभिलेख में जो है वर्णित है, ठीक। बिना बेगार के सुदर्शन झील का जीर्णोद्धार कराया तो किसने करवाया? तो रुद्रदामन प्रथम ने कराया। उत्तरी तथा उत्तरी पश्चिम भारत में सर्वाधिक संख्या में तांबे के सिक्कों को जारी किसने किया? तो कुषाणों ने। प्राचीन भारत में नियमित रूप से सोने के सिक्के चलाए तो किसने चलाया? कुषाणों ने। बिम कडफिसस, कनिष्क, नहपान, बुद्धगुप्त में से जिसके सिक्के, जिसके सिक्कों पर बुद्ध का अंकन हुआ है वो है कनिष्क, ठीक। हम्म। कुजुल कडफिसस, भीम कडफिसस, कनिष्क प्रथम, हुबुस्क में से वह शासक जिसको सर्वप्रथम सोने के सिक्के जारी करने का श्रेय मिला है तो उसका नाम है बिम कडाफिसस, ठीक है। फिर बिम कडाफिसस, कुजुल कडाफिसस, कनिष्क तथा हर्मबीज में से वह जिसने भारत में स्वर्ण सिक्कों का प्रचलन नियमित उपयोग के लिए किया था तो उसका नाम है बिम कडाफिसस। देखिए एक ही क्वेश्चन कितने तरीके से पूछा गया है। योद्धेय सिक्कों पर अंकन मिलता है तो कार्तिकेय का, ठीक। आगे देखते हैं। कनिष्क के सारनाथ बौद्ध बौद्ध प्रतिमा अभिलेख तिथि है तो इक्यासी ईस्वी सन एट्टी वन। कुषाण शासक कनिष्क का राज्याभिषेक हुआ तो सेवेंटी एट ईसा पूर्व में। शक संवत प्रारंभ किया गया तो अठहत्तर ईसा पूर्व में। विक्रम एवं शक संवत में अंतर है तो 135 वर्षों का, 135 ईयर का। विक्रम संवत प्रारंभ हुआ तो 57 ईसा पूर्व में, सत्तावन ईसा पूर्व में। कनिष्क के समकालीन थे तो अश्वघोष और वसुमित्र थे। अश्वघोष, चरक, नागार्जुन तथा पतंजलि में से वह जो कनिष्क के दरबार में संबद्ध नहीं था तो पतंजलि, ठीक। हम्म। अश्वघोष, पार्श्व, वसुमित्र तथा विशाखदत्त में से वह जो कनिष्क प्रथम के दरबार में नहीं गया था तो विशाखदत्त, ठीक है। हम्म। हम्म। आगे देखते हैं। श्रावस्ती, कौशाम्बी, पाटलिपुत्र तथा चंपा नगरों में से कनिष्क के रबतक अभिलेख में उल्लेख नहीं है तो श्रावस्ती का, ठीक है। कनिष्क का जो अभिलेख है रबतक अभिलेख, तो इसमें श्रावस्ती का उल्लेख नहीं है, बाकी कौशाम्बी, पाटलिपुत्र, चंपा नगरों का उल्लेख है। तक्षशिला विश्वविद्यालय में शिक्षा प्राप्त की थी तो चरक और जीवक ने।
शुंग वंश के बाद भारत पर राज किया तो किसने किया? कण्व वंश ने। पुष्यमित्र शुंग, खारवेल, गौतमीपुत्र सातकर्णी, वासुदेव योम समुद्रगुप्त में वह शासक जो वर्ण व्यवस्था का रक्षक कहा जाता है तो गौतमीपुत्र सातकर्णी। मौर्यों के बाद दक्षिण भारत में सबसे प्रभावशाली राज्य था तो सातवाहन था। कौन था? सातवाहन। ठीक। हम्म। सिमुक संस्थापक था तो सातवाहन वंश का। चीनी जनरल जिसने कनिष्क को हराया था तो उनका नाम है पान चाऊ। गुप्त वंश, मौर्य वंश, कुषाण वंश में से वह वंश जिसके साम्राज्य की सीमाएँ भारतीय उपमहाद्वीप के बाहर तक फैली थी तो कुषाण वंश। बाल विवाह प्रथा आरंभ किया कुषाण काल में। ठीक है, प्रारंभ हुई थी कुषाण काल में बाल विवाह प्रथा। कला की गांधार शैली फली फूली तो कुषाणों के समय में सुमेलित है। ठीक है, अब इसको देखते हैं तो एक तरफ है राजवंश और एक तरफ है सिक्कों की धातुएँ। ठीक है, तो कुषाण राजवंश तो इनके द्वारा जो है स्वर्ण एवं ताम ताम्र सिक्के जारी किए गए थे। ताम्र से बने सिक्के जारी किए गए थे। ये है मतलब मतलब इनके जो सिक्के थे, कुषाण के जो सिक्के थे तो ये स्वर्ण धातु और ताम्र ताम्र धातु से जो है बनाए गए थे। ठीक, ये है। गुप्त में भी जो सिक्के बनाए गए थे वो स्वर्ण एवं रजत के धातु से बने हुए थे। सातवाहन में शीशे एवं पोटीन के बने हुए थे सिक्के। कलचुरी वंश तो इसमें स्वर्ण, रजत एवं ताम्र तीनों के सिक्के मिले हैं। ठीक है, तीनों धातु के सिक्के मिले हैं। अफगानिस्तान का बामियान प्रसिद्ध था तो बुद्ध की प्रतिमा के लिए। जो कला शैली भारत और यूनानी आकृति का सम्मिश्रण है उसे कहते हैं तो गांधार कहते हैं। ठीक है। हम्म। वह मूर्ति कला जिसमें सदैव हरित स्तरित चट्टान शील्ड का प्रयोग माध्यम के रूप में होता था तो इसे हम कहते हैं गांधार मूर्ति कला। प्राचीन काल के भारत पर आक्रमणों के संबंध में सही कालानुक्रम है तो यूनानी, फिर शक, फिर कुषाण। ठीक है, हाँ हाँ। पहला ईरानी शासक जिसने भारत के कुछ भाग को अपने अधीन किया था तो इसका नाम है डेरियस प्रथम। चालुक्य, पल्लव, राष्ट्रकूट तथा सातवाहन राजवंशों में सबसे पुराना राजवंश है तो सातवाहन है। आंध्र सातवाहन राज राजाओं की सबसे लंबी सूची मिलती है तो मत्स्य पुराण में। ठीक है, कहाँ मिलती है? मत्स्य पुराण में। आगे, सातवाहनों की राजधानी अवस्थित थी तो अमरावती एवं प्रतिष्ठान में, ठीक है। हम्म, आगे देखते हैं। हाँ, एका ब्राह्मण प्रयुक्त हुआ तो गौतमी पुत्र सातकर्णी के लिए, ठीक है, किसके लिए? गौतमी पुत्र सातकर्णी के लिए जो है एका ब्राह्मण प्रयुक्त हुआ था, ठीक है, प्रयुक्त हुआ है, ठीक। निम्न कथनों पर विचार कीजिए तो कथन ये और कारण हर। कुषाण पारस के खाड़ी और लाल सागर से होकर व्यापार करते थे, ठीक, तो ये बिल्कुल सही है। उनकी सुसंगठित नौसेना उच्च कोटि की थी, तो ये गलत है, ठीक है। राजा खारवेल का नाम जुड़ा है तो हाथी गुम्फा लेख के साथ। अशोक, हर्ष, पुलकेशिन द्वितीय एवं खारवेल में से वह जो जैन धर्म का संरक्षक था तो उसका नाम है खारवेल। कलिंग नरेश खारवेल संबंधित हैं तो चेदी वंश से। किससे हैं? चेदी वंश से, ठीक। हम्म। दशरथ, बृहदत्त, खारवेल तथा हुबिस्क राजाओं में से वह जिसका जैन धर्म के प्रति भारी झुकाव था तो वो है खारवेल, ठीक। पूर्वी रोमन शासक जस्टिनियन का सर्वाधिक महत्वपूर्ण योगदान है तो विधि में, ठीक है। अब हम देखते हैं गुप्त एवं गुप्तोत्तर युग देखते हैं, ठीक है। गुप्त वंश ने शासन किया तीन सौ उन्नीस से पाँच सौ ईस्वी के मध्य। चार अश्वमेघों का संपादन किया था तो प्रवरसेन प्रथम ने। चार अश्वमेघ अश्वमेघों का संपादन किसने किया था? तो प्रवरसेन प्रथम ने। भारत का नेपोलियन कहा जाता है किसको? समुद्रगुप्त को। गुप्त राजा देवगुप्त एक देवगुप्त का एक अन्य नाम था चंद्रगुप्त द्वितीय। प्रथम गुप्त शासक जिसने परम भागवत की उपाधि धारण की, चंद्रगुप्त द्वितीय। इलाहाबाद स्तंभ अभिलेख संबंध है संबद्ध है तो किससे है? समुद्रगुप्त से। प्रयाग प्रशस्ति जानकारी देती है तो कुमार गुप्त के सैन्य अभियान के बारे में, ठीक। हम्म। हाँ, आगे समुद्रगुप्त समुद्रगुप्त के प्रयाग प्रशस्ति वाले स्तंभ पर लेख मिलता है तो जहांगीर का। हाँ, पृथिव्या प्रथम वीर उपाधि, पृथिव्या प्रथम वीर उपाधि थी तो समुद्रगुप्त की थी, ठीक। हूणों के आक्रमण से अत्यंत विचलित हुआ कौन? गुप्त राजवंश, ठीक। हूणों ने भारत पर आक्रमण किया था तो स्कंदगुप्त के शासनकाल में। गुप्त शासनकाल जिसने हूणों पर विजयी प्राप्त किया तो स्कंदगुप्त। वह अभिलेख जिससे ज्ञात होता है कि स्कंदगुप्त ने हूणों को पराजित किया था तो भितरी स्तंभ लेख।
हम्म। गुप्त साम्राज्य के पतन के विभिन्न कारण थे जो हैं, तो हूण आक्रमण, ठीक, प्रशासन का सामंतीय ढांचा, उत्तरवर्ती गुप्तों का बौद्ध धर्म स्वीकार करना, अयोग्य उत्तराधिकारी, ठीक है, ये कारण थे। शक विजेता के रूप में जाना जाता है तो चंद्रगुप्त द्वितीय को, ठीक है। अब आगे देखते हैं, चंद्रगुप्त द्वितीय ने पराजित किया था तो रुद्र सिंह तृतीय को। रजत सिक्के जारी करने वाला प्रथम गुप्त शासक था तो चंद्रगुप्त द्वितीय। गुप्त काल में उत्तर भारतीय व्यापार जिस एक पतन से संचालित होता था वह है ताम्रलिप्ति। भारत ने दक्षिण पूर्व एशिया के साथ अपने आरंभिक सांस्कृतिक संपर्क तथा व्यापारिक संबंध बंगाल की खाड़ी के पार बनाए रखे, क्योंकि बंगाल की खाड़ी में चलने वाली मानसूनी हवाओं ने समुद्री यात्राओं को सुगम बना दिया था, ठीक है, ये कारण है। प्राचीन भारत में देश की अर्थव्यवस्था में अत्यंत महत्वपूर्ण भूमिका निभाने वाली श्रेणी संगठन के संदर्भ में सत्य कथन है। तो श्रेणी ही वेतन, काम करने के नियमों, मानकों एवं कीमतों को सुनिश्चित करती थी। श्रेणी का अपने सदस्यों पर न्यायिक अधिकार होता था, ठीक है। गुप्त काल में गुजरात, बंगाल, दक्कन एवं तमिल राष्ट्र में स्थित केंद्र संबंधित है तो वस्त्र उत्पादन से, वस्त्र उत्पादन से, ठीक। गुप्त काल में अपनी आयुर्विज्ञान विषयक रचना के लिए जाना जाता है तो किसको जाना जाता है? सुश्रुत को, ठीक है। कौन जाने जाते थे मतलब सुश्रुत, ठीक। धन्वंतरी, भास्कर, चरक तथा सुश्रुत में से प्राचीन भारत के आयुर्वेद शास्त्र से संबंधित नहीं है तो इनका नाम है भास्कराचार्य, ठीक। प्राचीन कालीन भारत में हुई वैज्ञानिक प्रगति के संदर्भ में सत्य है तो प्रथम शताब्दी ईसा पूर्व में विभिन्न प्रकार के विशिष्ट शैली औजारों का उपयोग आम था। पांचवी शताब्दी ईसा पूर्व में कोण के जा का सिद्धांत ज्ञात था, ठीक। सातवीं शताब्दी ईस्वी में चक्रीय चतुर्भुज का सिद्धांत ज्ञात था, ठीक है। तो ये सारे पॉइंट सही हैं। चंद्रगुप्त के नौ रत्नों में से फलित ज्योतिष का सम, से संबंधित था तो कौन था? क्षपणक।
कालिदास जिसके शासनकाल में थे वह है चंद्रगुप्त द्वितीय, वो हैं चंद्रगुप्त द्वितीय, ठीक है। चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में जो है कालिदास थे, ठीक है। हाँ, गुप्तकालीन स्वर्ण मुद्रा है दीनार है, ठीक है, इसको हम दीनार के नाम से बोलते थे। हाँ, गुप्तकालीन रजत मुद्राओं को नाम दिया गया था तो रूपक दिया गया था। वह गुप्त शासक जिसने सर्वप्रथम सिक्के जारी किए थे चंद्रगुप्त प्रथम। गुप्त काल में लिखित संस्कृत नाटकों में स्त्री और शूद्र बोलते थे तो प्राकृत। हाँ, सती प्रथा का प्रथम अभिलेखिक साक्ष्य प्राप्त हुआ तो एरण अभिलेख से, ठीक है। गुप्त संवत की गुप्त संवत की स्थापना की तो चंद्रगुप्त प्रथम ने। अब सुमेलित है सम्राट और विरुद्ध, ठीक है, इसको देखते हैं। तो अशोक को जो है प्रियदर्शनी के नाम से जानते थे। समुद्रगुप्त पर क्रमांक, चंद्रगुप्त द्वितीय को विक्रमादित्य के नाम से, स्कंदगुप्त को क्रमादित्य के नाम से, ठीक है। नगरों की क्रमिक क्रमिक पतन, हाँ सॉरी फिर से देखते हैं। नगरों की क्रमिक पतन एक महत्वपूर्ण विशेषता थी गुप्त काल की। मंदिरों एवं मस्जिद मंदिरों एवं ब्राह्मणों को सबसे अधिक ग्राम अनुदान में दिया गया था, गुप्त वंश ने दिया था। प्राचीन भारत में वह वंश जिसका शासनकाल स्वर्ण युग कहलाया तो गुप्त। गुप्त युग में भूमि राजस्व की दर थी तो उपज का छठवां भाग। हिंदू विधि द्वारा मान्य कर था तो उपज का छठवां भाग। गुप्त साम्राज्य द्वारा कर रहित कृषि भूमि प्रदान की जाती थी तो किसको? ब्राह्मणों को, ठीक है। प्राचीन भारत में सिंचाई कर को क्या कहते थे? तो इसको इसे हम कहते थे वितक भागम, विदक भागम। तीसरी शताब्दी में वारंगल प्रसिद्ध था लोहे के यंत्रों या उपकरणों हेतु। तोरमाण था तो हूण जातीय दल का। हूण शासक मिहिरकुल को पराजित किया था तो बालादित्य एवं यशोवर्धन ने। विशाखदत्त के प्राचीन भारतीय नाटक मुद्रा राक्षस की विषय वस्तु है। चंद्रगुप्त मौर्य के समय राज दरबार की दुरभिसंधियों के बारे में, ठीक, सत्य कथन है। तो गुप्त सम्राट स्वयं के लिए देवीय अधिकारों का दावा करते थे, यह सत्य है। और उनका प्रशासन विकेंद्रीकृत था, ठीक है, उनका जो प्रशासन था ये विकेंद्रीकृत था, मतलब डिसेंट्रलाइज था, एक जगह केंद्रित नहीं था, ठीक है। प्रशासन उनका मतलब एक ही लोगों के हाथ में नहीं था। उन्होंने भूमि अनुदान की परंपरा को विस्तारित किया, ठीक। शतरंज का शतरंज का खेल उद्भूत या ओरिजिनेट हुआ था तो भारत में, ठीक।
शूद्रक द्वारा लिखी प्राचीन भारतीय पुस्तक मृच्छकटिकम का विषय था एक धनी व्यापारी और एक गणिका की पुत्री की प्रेम गाथा। प्राचीन सांख्य दर्शन में महत्वपूर्ण योगदान है किसका? कपिल का। भारत में दार्शनिक विचार के इतिहास के संबंध में सांख्य संप्रदाय से संबंधित सत्य कथन है। तो सांख्य की मान्यता है कि आत्मज्ञान ही मोक्ष की ओर ले जाता है, ठीक है, ना कोई बाह्य प्रभाव अथवा कारक, ठीक। योग दर्शन के प्रतिपादक हैं तो पतंजलि हैं। अनुस्मृति, प्रत्याहार, ध्यान तथा धारणा में से वह जो अष्टांग योग का अंश नहीं है तो ये है अनुस्मृति। महाभाष्य के लेखक पतंजलि समसामयिक थे तो पुष्यमित्र शुंग के। नव्य न्याय संप्रदाय के संस्थापक जो है थे तो गंगेश, ठीक। नौ ओ सॉरी नव्य न्याय संप्रदाय के संस्थापक थे तो गंगेश, ठीक। जब तक जीवित रहो सुख से जीवित रहो, चाहे इसके लिए ऋण ही लेना पड़े, क्योंकि शरीर के भस्मीभूत हो जाने पर पुनरागमन नहीं हो सकता, ठीक है। पुनर्जन्म का निषेध करने की यह उक्ति है तो चवारको चवारको का है, चवार्क दर्शन एक है, चवारको का है, ठीक है। वैशेषिक दर्शन के प्रवर्तक थे तो कणाद, न्याय दर्शन के प्रवर्तक थे तो गौतम, ठीक। हाँ, आगे देखते हैं। मीमांसा के प्रणेता थे तो जैमिनी। कर्म का सिद्धांत संबंधित है तो मीमांसा से। सांख्य, वैशेषिक, मीमांसा, न्याय तथा योग में से वह दर्शन जिसका मत है कि वेद शाश्वत सत्य है तो मीमांसा। मीमांसा और वेदांत, न्याय और वैशेषिक, लोकायत और कपालिक तथा सांख्य और योग युग्मों में से वह जो वह एक जो भारतीय षड दर्शन का भाग नहीं है तो लोकायत और कपालिक, ठीक। अद्वैत दर्शन के संस्थापक हैं तो शंकराचार्य हैं, ठीक। ज्ञान, कर्म, भक्ति तथा योग में से अद्वैत वेदांत के अनुसार मुक्ति प्राप्त की जा सकती है तो ज्ञान के द्वारा, ठीक है। हम्म हम्म आगे देखते हैं। शंकराचार्य, अभिनव गुप्त, रामानुज, माधव में से वेदांत दर्शन के साथ संबंध नहीं है तो अभिनव गुप्त का, ठीक है, सुमेलित है। तो एक तरफ है सन सम संवत्सर और गणना अवधि, ठीक है। तो विक्रम संवत्सर तो अठा फिफ्टी एट ईसा पूर्व, अट्ठावन ईसा पूर्व। शक संवत्सर मतलब शक संवत तो अठहत्तर ईस्वी, गुप्त संवत जो है तीन सौ बीस ईस्वी और काली संवत्सर जो है इकतीस सौ दो ईसा पूर्व, ठीक है। हाँ, अब सत्य कथन है, ठीक। तो विक्रम संवत अट्ठावन ईसा पूर्व से आरंभ हुआ, शक संवत जो है अठहत्तर ईसा पूर्व से आरंभ हुआ, ठीक है। अठहत्तर ईस्वी से आरंभ हुआ, ईसा पूर्व नहीं होगा, ठीक है। अठहत्तर ईस्वी सेवेंटी एट। गुप्त काल जो है तीन सौ उन्नीस से आरंभ हुआ। भारत में मुसलमान शासन का युग ग्यारह सौ बानवे ईस्वी से शुरू हुआ, ठीक। पुलकेशिन द्वितीय का बादामी शिलालेख शक वर्ष चार सौ पैंसठ का दिनांकित है। यदि इसे विक्रम संवत में दिनांकित करना हो तो वर्ष होगा छः सौ एक या अथवा छः सौ, ठीक। एक चालुक्य अभिलेख तिथि अंकन में शक संवत का वर्ष पाँच सौ छप्पन दिया हुआ है, इसका तुल्य वर्ष है छः सौ चौंतीस ईस्वी। पुराणों के अनुसार चंद्रवंशीय शासकों का मूल स्थान है तो प्रतिष्ठानपुर। मौखरी शासकों की राजधानी थी कन्नौज। हरिश्रेण, कलहण एवं कालिदास में से वह जिसकी पुस्तकों में हर्ष के समय की सूचनाएँ निहित हैं तो कलहण की। हर्ष हर्षचरित नामक पुस्तक लिखी है तो बाणभट्ट ने। हर्ष के साम्राज्य की राजधानी थी कन्नौज। सम्राट हर्ष ने अपनी राजधानी थानेश्वर से स्थानांतरित की थी तो कहाँ किए थे? कन्नौज में, ठीक है। सम्राट हर्षवर्धन ने दो महान धार्मिक सम्मेलनों का आयोजन किया था तो कन्नौज तथा प्रयाग प्रयाग में, ठीक। उत्तर प्रदेश में स्थित वह स्थल जहाँ हर्षवर्धन ने बौद्ध महासम्मेलन का आयोजन किया था प्रयागराज में, ठीक। नर्मदा नदी पर सम्राट हर्ष के दक्षिणवर्ती अग्रगामन को रोका तो किसने? पुलकेशिन द्वितीय ने। हर्षवर्धन को पराजित किया था तो पुलकेशिन द्वितीय ने। कवि वाण निवासी था तो ये पृथ्वी कूटा औरंगाबाद का, ठीक। ह्वेनसांग भारत आया तो सम्राट हर्ष के शासनकाल में। भारत की यात्रा करने वाले चीनी यात्री युयान चुआंग ह्वेनसांग ने तत्कालीन भारत की सामान्य दशाओं और संस्कृति का वर्णन किया है। इस संदर्भ में सही कथन है तो जहाँ तक अपराधों के लिए दंड का प्रश्न है, अग्नि, जल व विष द्वारा सत्य परीक्षा किया जाना ही किसी भी व्यक्ति की निर्दोषिता अथवा दोष के निर्णय के साधन थी, ठीक है। व्यापारियों को नौ घाटों और नौकों पर शुल्क देना पड़ता था, तो ये सही है। ह्वेनसांग की भारत यात्रा के समय सूती कपड़ों के उत्पादन के लिए सबसे प्रसिद्ध नगर था तो मथुरा था, ठीक। हम्म। कौशेय या कौशेय शब्द प्रयोग किया जाता था रेशम के लिए। चीनी यात्री ह्वेनसांग ने अध्ययन किया था तो नालंदा विश्वविद्यालय में। आज भी भारत में ह्वेनसांग को याद करने का प्रमुख प्रमुख कारण है तो शी यू की रचना के लिए। चीनी यात्री जिसने भीनमाल की यात्रा की, भीनमाल की यात्रा की तो उनका नाम है ह्वेनसांग। चीनी यात्री इत्सिंग ने बिहार का भ्रमण किया लगभग छः सौ इकहत्तर अथवा छः सौ बहत्तर ईस्वी में, ठीक है। चीनी लेखक भारत का उल्लेख करते हैं तो इंतु नाम से, इंतु नाम से, ठीक। हम्म। नालंदा विश्वविद्यालय के विनाश का कारण था मुस्लिम आक्रमण। भारत में सबसे प्राचीन बिहार है तो नालंदा, नालंदा स्थित है बिहार में। गुप्तो गुप्तोत्तर युग में प्रमुख व्यापारियों का केंद्र था कन्नौज। कथन ये और कारण, सामंतवाद का विकास गुप्तोत्तर काल की कृषक संरचना की प्रमुख विशेषता थी, तो ये बिल्कुल सही है। इस काल में भूस्वामी, मध्यम वर्ग एवं आश्रित कृषक वर्ग अस्तित्व में आया, ठीक है। हाँ, तो ये भी सही है, ठीक। ए आर दोनों सही हैं और आर जो है ये की सही व्याख्या है, ठीक है। हम्म, आगे देखते हैं। हाँ, भारतीय इतिहास के संदर्भ में सामंती व्यवस्था के अनिवार्य तत्व हैं तो कृषि के नियंत्रण तथा स्वामित्व पर आधारित प्रशासनिक संरचना का उदय, सामंत तथा उसके अधिपति के बीच स्वामी दास का संबंध बनना, ठीक। अब सत्य कथन है तो चीनी तीर्थयात्री फाहियान चंद्रगुप्त द्वितीय का समकालीन था। चीनी तीर्थयात्री ह्वेनसांग हर्ष से मिला और उसे बौद्ध धर्म का उपासक बताया, ठीक। हम्म। आठवीं शताब्दी के संत शंकराचार्य के बारे में सही कथन है तो उन्होंने भारत के विभिन्न क्षेत्रों में चार धाम स्थापित किए। उन्होंने वेदांत का प्रसार किया। उन्होंने बौद्ध तथा जैन धर्म के विस्तार पर रोक लगाई, ठीक। आदि शंकर जो बाद में शंकराचार्य बने, उनका जन्म हुआ था केरल में। आदि शंकराचार्य द्वारा स्थापित चार मठ स्थित है तो जोशी मठ, द्वारिका, पुरी और श्रृंगेरी में, ठीक है। हम्म।
अब सुमेलित है, ठीक है। तो रवि कीर्ति तो पुलकेशिन द्वितीय, भवभूति तो कन्नौज के यशोवर्मन, हरिश्रेण समुद्रगुप्त, डांडी नरसिंह वार्मन, ठीक है। तो रवि कीर्ति जो है यह पुलकेशिन द्वितीय के शासनकाल में जो है कवि थे। भवभूति जो है कन्नौज के यशोवर्मन के राज दरबार में थे। हरिसेन जो है समुद्रगुप्त के और डांडी जो है नरसिंह वार्मन के राज दरबार में कवि थे, ठीक है। सुमेलित है तो राज दरबारी कवि और राजा, तो अमीर खुसरो जो है अलाउद्दीन खिलजी के शासनकाल में या दरबार में कवि था। कालिदास चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार में कवि थे। हरिश्रेण जो है समुद्रगुप्त के दरबार में कवि थे और बाणभट्ट जो है हर्षवर्धन के राज दरबार में कवि थे। सुमेलित है तो भोज, भोज जो है धार में पड़ता है, दुर्गावती गोंडवाना में, समुद्रगुप्त प्रांतीय शासक विदिशा में जो है, ठीक है, और अशोक प्रांतीय शासक उज्जैन, ठीक। Thank you. Channel को आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा शेयर एंड सब्सक्राइब करिए।